आज हम बनाने वाले हैं गोभी से पनीर की रेसिपी। घर पर ही एक छोटी गोभी से आप एक किलो पनीर बना सकते हो। बिल्कुल भी कोई फ़र्क पहचान नहीं पाएगा कि आपने यहाँ पे पनीर का इस्तेमाल नहीं किया है। ये पनीर बना है गोभी से। तो प्लीज़ video को पूरा देखिए, बिल्कुल भी स्किप ना करें। अगर वीडियो थोड़ी भी पसंद आती हो तो लाइक, शेयर एंड Subscribe करना बिल्कुल ना भूलिए।
तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने फूल गोभी ले लिया है मीडियम साइज़ का। इसे आपको अच्छी तरीके से कट कर लेना है रफली। तो यहाँ पे बारीक पीसेस आपको नहीं करना है क्योंकि हम इसे पीसने वाले हैं मिक्सी में। तो इसकी मैं रफली चॉप कर दूँगी। रफली चॉप करने के बाद इसे आपको अच्छी तरीके से गर्म पानी से धो लेना है क्योंकि गोभी में कभी-कभी कीड़े भी निकल जाते हैं। तो देख सकते हो यहाँ पे मैंने अच्छी तरीके से इसे गर्म पानी से धो लिया है। अब एक ग्राइंडिंग जार ले लेना है। इसमें आपको जो आपने कट करके रखी है गोभी उसे आपको ऐड कर लेना है और इसके अच्छी तरीके से आपको पीस लेना है बिना पानी ऐड किए। तो देख सकते हो यहाँ पे मैंने पीस लिया है। अब इसे बिल्कुल पनीर वाला टेक्सचर देने के लिए मिल्क पाउडर आपको ऐड करना है। अगर आपके पास मिल्क पाउडर ना हो तो घर की बनाई हुई मलाई भी आप ऐड कर सकते हो एक से दो चम्मच के करीब। और इसे अच्छी तरीके से फाइन आपको पेस्ट बना लेना है। तो देख सकते हो यहाँ पे मैंने फाइन इसे पीस लिया है। ये बहुत ज़्यादा स्मूथ इसका पेस्ट बन जाता है। अब इसे एक प्लेट में आपको ट्रांसफ़र कर लेना है। तो एक प्लेट में यहाँ पे मैंने निकाल लिया है। अब यहाँ पे बाइंडिंग के लिए मैं यूज़ करूँगी तीन चम्मच के करीब चावल का आटा और यहाँ पे नमक आपको स्वाद के अनुसार ऐड करना है। आप चाहे तो यहाँ पे चिली फ्लेक्स भी ऐड कर सकते हो। तो ये वाला जो आपका बैटर बनेगा थोड़ा सा थिक ही बनना चाहिए, बिल्कुल भी अगर लिक्विड बन जाएगा तो आपका पनीर अच्छा नहीं बनेगा। आप देख सकते हो इसका मिक्सचर कितना ज़्यादा गाढ़ा बना है। तो गाढ़ा बनाने के लिए आप यहाँ पे बेसन का भी इस्तेमाल कर सकते हो या चावल के आटे का इस्तेमाल कर सकते हो। इसे अच्छी तरीके से फैला लेना है एक तेल वाली प्लेट में। तो सबसे पहले प्लेट में मैंने तेल लगा लिया था, इसे एक साइड आपको रख लेना है। अब आपको यहाँ पे तीन टमाटर और दो यहाँ पे अनियन को कट कर लेना है। तो अब एक कढ़ाई में मैंने पानी गर्म करने के लिए रख दिया था और एक स्टैंड भी यहाँ पे रख दिया था। तो सबसे पहले आपको टमाटर और अनियन यहाँ पे ऐड करना है और उसके बाद जो ऊपर से स्टैंड है उसे आपको लगा देना है। तो यहाँ पे दो चीज़ें साथ में ही हो जाएगी, आपके प्याज और टमाटर भी पक जाएंगे, गल जाएंगे और ऊपर से हमारा पनीर भी यहाँ पे बन जाएगा। तो देख सकते हो यहाँ पे पनीर भी मैंने रख दिया है। अब थोड़ी से यहाँ पे मैं काजू भी इसमें डाल दूंगी ताकि ग्रेवी हमारी बहुत ज़्यादा स्मूथ बन सके। और इसे आपको स्टीम कर लेना है 20 मिनट के लिए। तो देख सकते हो 20 मिनट हो चुका है। तो यहाँ पे आप टच करके इसे देख सकते हो ये पका है कि नहीं। अगर हाथों पे ये बिल्कुल ना लगे तो इसका मतलब है कि ये पक चुका है। तो यहाँ पे टमाटर, काजू और प्याज को आपको निकाल लेना है।
अगर पनीर थोड़ा सा आपको अगर कच्चा लगे, हाथ पे चिपके, तो यहाँ पे आप पाँच मिनट के लिए फिर से उसे स्टीम कर सकते हो और उसे आपको रख देना है फ्रिज में सेट होने के लिए पाँच मिनट के लिए। तो देख सकते हो मैंने रख दिया था फ्रिज में, ये किनारे भी छोड़ने लगा है। तो यहाँ पे आपको जो टमाटर प्याज है उसका पेस्ट आपको बना लेना है और इसे आपको कट करके एक साइड रख लेना है। तो ये आसानी से कट हो जाता है। प्लेट पे आपको यहाँ पे ऑयल या घी अप्लाई करना ज़रूरी है, नहीं तो ये बिल्कुल भी नहीं निकलेगा। तो इसे आपको मनचाहे शेप में कट कर लेना है, ट्रायंगल या स्क्वायर। तो चलिए इसे मैं कट करके एक साइड रख दूंगी। बिल्कुल भी आपको फ़र्क पता नहीं चलेगा। मैंने ऑलरेडी एक पत्ता गोभी से पनीर कैसे बनाते हैं उसकी रेसिपी मैंने डाल रखी है मेरे चैनल पर, उसे भी आप ज़रूर देखिए और घर में ही पनीर आप बना सकते हो। तो देख सकते हो यहाँ पे हमारा पनीर बन चुका है। सारे पीसेज आपको ऐसे निकाल लेने हैं। तो चलिए अब हम बना लेते हैं इसकी ग्रेवी। तो एक कढ़ाई आपको लेना है, इसमें तेल आपको ऐड कर लेना है तीन से चार चम्मच के करीब और इसमें आपको ऐड कर लेना है पिसा हुआ पेस्ट और उसी में आपको ऐड करना है एक चम्मच के करीब अदरक और लहसुन का पेस्ट। इसे अच्छी तरीके से आपको भून लेना है कच्चापन निकलने तक। तो चलिए इसे मैं भून लेती हूँ थोड़ी देर। अब इसमें आपको आधा चम्मच के करीब हल्दी पाउडर ऐड करना है, आधा चम्मच यहाँ पे गरम मसाला ऐड करना है, एक चम्मच यहाँ पे आपको धनिया पाउडर ऐड करना है, मिर्ची आपको ऐड करना है एक चम्मच के करीब। मसाले आप अपने टेस्ट के अनुसार ऐड कर सकते हो और नमक आपको स्वाद के अनुसार इसमें ऐड करना है। इसे अच्छी तरीके से आपको भून लेना है। तो देख सकते हो मसाला हमारा अच्छी तरीके से भून चुका है। अब आपको पानी ऐड कर लेना है। तो थोड़ा सा मिक्सी जार में पानी था उसे मैंने ऐड कर लिया है। जितना आपको यहाँ पे लिक्विड रखना है करी को उस हिसाब से आप यहाँ पे बना सकते हो। तो इसे आपको अच्छी तरीके से एक से दो बॉईल आने देना है। फिर आपको ऐड करना है पनीर। पनीर ऐड करने के बाद आपको इसे दो मिनट के लिए पका लेना है। तो चलिए इसे मैं दो मिनट के लिए पका दूंगी ढक के। तो चलिए यहाँ पे दो मिनट हो चुके हैं और हम चेक करते हैं। तो देख सकते हो यहाँ पे हमारा पनीर बन चुका है, बिना दूध का पनीर जो इंस्टेंट बन जाएगा और खाने में बहुत ज़्यादा लाजवाब लगता है। अगर किसी के सामने आप ये वाली रेसिपी रख दो तो बिल्कुल भी ये फ़र्क पहचान नहीं पाएगा। ऊपर से थोड़े से आपको धनिए के पत्ते ऐड कर लेने हैं और चलिए इसे मैं सर्व कर लेती हूँ। आप देख सकते हो करी पे तेल कितनी अच्छी तरीके से छूटा है और ग्रेवी भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। फेसबुक पे फॉलो कीजिए।